यह स्री मा कालान जी कैसे हैं आप सभी स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है खाओ-खिलाओ खुछ रहो एक्चल में यह मेरा नहीं आप सभी का चैनल है आप सब आते हैं अपना प्यार बनाए रखते हैं यही बहुत बड़ी बात है तो चलिए बना करलने के लिए आपको सरसो का टेल इस्तेमाल करना है तो इसे शाब बहुत अच्छा हाथ है तो आपको कड़ाई रखनी है उसमें डालना है सरसो का तेल गरम हो जाएगा तो यह तो आप स्किप कर सकतें वर ताप मेथी और जीरा जरूर डालेंगे तो इसको बढ़ने की बा लैसन और अध्रक का पेष्ट मिक्स करके मैंने मिलाया था पिस्क लिया था तो इसलिए आपको दिखानी है बट मैं बता रहे हूं कि मैंने आपट अध्रक लेसन पेष्ट डाल दिया है और इसको अच्छी तरह भुण लेंगे धीमी तेज आज मैंने अभी की वैंगी अभी म आपको ट्रीच यह लगाना है कि अगर आपका स्वयाबीन आपने नहीं मैना पहले से अपने भीगा के नहीं रखा है तो आपको यहाँ पर गरम पानी नहीं करके, उसमें यह स्वयाबीन डाल दिजेगा एक मिनट में आपका स्वयाबिन फूल रहेगा यहां पर मैंने स्वयाबिन भी डाल दिया है और अब मैं कर दूंगी गैस कि आज धीमी और इसको धीमी आज पर मैं भुनूंगी क्योंकि इसमें ना मैं ग्रेवी नहीं कर रहे हूं आपको अगर ग्रेवी करना है तो आप बात मसाले आपने स्वयाद के अनुसार डाल सकते हैं जैसे कुछ लोग तीखा खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर और धनिया मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं तो यहां पर मैंने डाला है गरम मसाला थोड़ा सा थोड़ा ही लिए और आधा चमच मैंने हल्द डाला है और सुहत कि recording मेने नमक डाल दिया है और इसको आछी तरह मैं मिला लूँगी इस तरहיז बिल्कुल यहां पर मैंने इसकोको भचले हैं मिलने की बाद भाद भम झाल फिर बार बार दक देंगे ढीर याज पर यहां पर अब धीमियाज YouTube आप डालेंगे तबार नेंगे थो तो मेंने यींगने दो तो मेने बढ़ा हिए और बहुत बनती है तो यहांपर रह चलए होग वी है के इसना लाओ दाले यस्का भाड कर दें खाती एक से कतकर दुन यांरे पर नहीं आपको आपको कार सकते नहीं 那 आपके सस्वाद के माशना है और शब्खीया डेकिए अच्छी तरह बंके ठीक कर दिए लेकिन आप मैं इसको धिमियाज टाय है क्योंकि जितना ज्यादा हम भूनेंगे ना यह उतनी ही अच्छी सब्जी बनती है एक्चल में यह ना बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है अगर आपको अगर इसको ना धीमी आज पर भूनते रहेंगे और चलाते रहेंगे तो हमारी सब्जी अभी बनकर त्यार है इसको राठे और रोटे किसी के साथ भी खाएंगे ना बहुत अच्छी लगेगी महमानों को भी आप सब कर सकते हैं घर में बच्चे भी पसंद करेंगे आप एक बार जरूर ट्राइ करें ऐसी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें राधी राधी